दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज 77, अर्थात अब तक 76 सीरीज कंप्लीट हो चुकी हैं। ये इंपॉर्टेंट है PGT, TGT, supertet, railway group D, NTPC mains, even जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें साइंस आती है, ये सीरीज सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये सीरीज टोटली एनसीईआरटी बेस्ड है। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 451 से। देखिए क्वेश्चन क्या है, आग बुझाने वाली गैस कौन सी है? First number neon, B nitrogen, C carbon dioxide, D carbon monoxide. तो आग बुझाने वाली जो गैस होती है वह कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जिसका फार्मूला होता है CO2। क्या होता है? CO2 होता है, यही आग बुझाने वाली गैस होती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 451 का, वह हो जाएगा सी नंबर। अब देखें क्वेश्चन नंबर 452, लाल तप्त कोक पर भाप प्रभावित करने से प्राप्त होता है, अर्थात क्या प्राप्त होता है? ए नंबर जल gas, B number hydrogen, C number nitrogen, D number carbon dioxide. लाल तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करने से जल गैस प्राप्त होता है। यह हाइड्रोजन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण होता है। किसका मिश्रण होता है? हाइड्रोजन एवं कार्बन मोनोऑक्साइड। तो देखिए इसका अगर रिएक्शन आप लोग देखना चाहें तो C plus H two O, तो इससे बनता है C O plus H two, जिसको कि वाटर गैस कहते हैं। इस क्वेश्चन का जो है वह करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका जो आंसर आ जाएगा, चलिए दिखाते हैं। पहले ये क्वेश्चन रहा चार सौ बावन और इसका जो आंसर रहा ये रहा दोस्तों ए नंबर जल गैस। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरपन, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है? तो गुब्बारे में कौन सी गैस भरी होती है? A number hydrogen, B number argon gas, C number helium, D number oxygen. क्या? ऑक्सीजन। तो इसमें जो गुब्बारे में गैस भरी होती है वह हीलियम भरी होती है। कौन सी गैस होती है दोस्तों? वह होती है हीलियम। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह हो जाएगा सी नंबर हीलियम। हीलियम जो है वो काफ़ी हल्की गैस होती है। और ऑर्गन की गैस की बात करें तो यह बल्बों में भरी जाती है। और ऑक्सीजन की बात करें तो यह जीवनदायिनी गैस है। जितने भी जंतु वगैरह होते हैं वह श्वसन क्रिया के लिए ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। हाइड्रोजन क्या है? हाइड्रोजन से जल बनाया जाता है, जल बनता है। तो चार सौ तिरपन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा माय डियर फ्रेंड्स वह हो जाएगा सी नंबर हीलियम।
अब क्वेश्चन देखेंगे चार सौ चौवन, निम्नलिखित में से कौन नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता है? ए नंबर जीवाणु, B number C O two, C number H N O three और डी नंबर एन एच थ्री। तो कौन इसमें नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप समझें, जो नाइट्रोजन है अपने एटमॉस्फेयर में जो प्रेजेंट होती है वह 78 परसेंट प्रेजेंट होती है, अर्थात वातावरण में जो नाइट्रोजन होती है वह 78 परसेंट प्रेजेंट होती है। ऑक्सीजन 21 परसेंट, अदर गैसें एक परसेंट में होती हैं। तो जीवाणु जो नाइट्रोजन चक्र है उसमें प्रेजेंट होता है, जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहते हैं। और जो एच एन ओ थ्री है ये भी नाइट्रोजन साइकिल में प्रेजेंट होता है, एन एच थ्री भी प्रेजेंट होता है, बट जो सी ओ टू है अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड है यह नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता है, किसी भी टाइप से यह पार्टिसिपेट नहीं करता है। तो चार सौ चौवन क्वेश्चन ये रहा दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर रहा वह है B number C O two. Question देखेंगे चार सौ पचपन क्या है, गैस टरबाइन आधारित है। जो गैस टरबाइन है वो किस पर आधारित है? ए नंबर कार्नो चक्र पर, बी नंबर रैनकाइन चक्र पर, सी नंबर ब्रेटॉन चक्र पर, डी नंबर किरचॉफ चक्र पर। किस पर आधारित होती है गैस टरबाइन? तो जो गैस टरबाइन होती है मेरे प्यारे दोस्तों वह आधारित होती है ब्रेटॉन चक्र पर। किस पर? ब्रेटॉन चक्र पर यह आधारित होती है। इसका जो करेक्ट आंसर आप लोग देखेंगे 455 नंबर का वह हो जाएगा सी नंबर ब्रेटॉन चक्र। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ छप्पन, कमरे के तापमान पर निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी गैस नहीं है? A number hydrogen, B number iodine, C number fluorine, D number helium. कमरे के तापमान पर आयोडीन गैस नहीं है, ये ठोस होता है। आयोडीन और इथाइल अल्कोहल का मिश्रण टिंचर आयोडीन कहलाता है। समुद्री पौधों एवं जीवों में आयोडीन पाया जाता है। लेमिनेरिया, जिसको कि शैवाल भी कहते हैं, किस्म के समुद्री घासों में आयोडीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसे केल्प कहते हैं। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। घेंघा रोग को इंग्लिश में ग्वाइटर भी कहते हैं। ये गले में क्या होता है, गर्दन में सूजन आ जाती है। तो चार सौ छप्पन का आप लोग अगर करेक्ट आंसर मेरे प्यारे दोस्तों देखना चाहो तो वह हो जाएगा बी नंबर आयोडीन। क्या हो जाएगा? आयोडीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ सत्तावन, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? ए नंबर नाभिकीय reactor, B number dynamo, C number thermopile और डी नंबर सौर सेल। कौन सा है? एक कृत्रिम उपग्रह में, जिसको आर्टिफिशियल भी कहते हैं। कृत्रिम को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आर्टिफिशियल कहते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा किसका? चार सौ सत्तावन का, वह हो जाएगा डी नंबर सौर सेल। क्या हो जाएगा? सौर सेल इसका करेक्ट आंसर हो।
अब क्वेश्चन हम लोग देखेंगे चार सौ अट्ठावन, जल की अस्थायी कठोरता का क्या कारण है? A number calcium sulphate, B number calcium bicarbonate, C number magnesium sulphate, D number calcium chloride. क्या है इसका करेक्ट आंसर? तो दोस्तों आपको हम बता दें, जल की अस्थायी कठोरता कैल्शियम बाइकार्बोनेट के कारण होता है। और इसका फार्मूला अगर कैल्शियम बाइकार्बोनेट का अगर जानना चाहें तो सुनिए आप लोग ध्यान से, C A H C O three क्या है? C A H C O three के अलावा M G S C O three जिसे मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के कारण भी जल की अस्थायी कठोरता होती है। जल को उबालकर एवं जल में चूना जल मिलाकर अस्थायी कठोरता को दूर की जाती है। ठीक, अस्थायी की बात करें, अब बात करें स्थायी कठोरता। जल में कैल्शियम या मैग्नीशियम क्लोराइड या सल्फेट के कारण स्थायी कठोरता होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि जल में स्थायी कठोरता किसके कारण होती, कैल्शियम या मैग्नीशियम के क्लोराइड या सल्फेट के कारण। इसे आसवन विधि द्वारा दूर किया जाता है। आसवन विधि को इंग्लिश में डिस्टिलेशन मेथड भी कहते हैं। सोडियम कार्बोनेट अस्थायी एवं स्थायी कठोरता दोनों को दूर करता है। सोडियम कार्बोनेट, तो सोडियम कार्बोनेट का फार्मूला क्या हो जाएगा? N A two C O three. जल का शुद्धिकरण परमैंगनेट क्लोरीन या फिटकरी द्वारा किया जाता है। जल का जो शुद्धिकरण है वह परमैंगनेट क्लोरीन या फिटकरी द्वारा किया जाता है। तो चार सौ अट्ठावन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा क्या? ये हो जाएगा B number calcium bicarbonate. Question चार सौ अट्ठावन है और इसका करेक्ट आंसर है B number calcium bicarbonate. Question है चार सौ उनसठ फोर फाइव नाइन, जल की संशुद्धि में कौन सा रसायन प्रयुक्त होता है? A number potassium sulphate, B number potassium permanganate, C number sulphuric अम्ल, डी नंबर नाइट्रिक अम्ल। कौन होता है? आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगाइए फिर सोचिए। चलिए बता देते हैं, जल की संशुद्धि पोटेशियम परमैंगनेट रसायन प्रयुक्त होता है, अर्थात जल की संशुद्धि के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग होता है। पोटेशियम परमैंगनेट का फार्मूला होता है के एम एन ओ फोर। क्या होता है? के एम एन ओ फोर इसका पोटेशियम परमैंगनेट का फार्मूला होता है। तो चार सौ उनसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B number potassium permanganate. Question देखेंगे 460, पानी की अस्थायी कठोरता को किसका प्रयोग करके दूर किया जा सकता है? ऑप्शन चार है, देखिए A number C A O H का whole twice, B number C A C O three और सी नंबर है एच सी एल और डी है C A C L two. तो जो ए नंबर ऑप्शन है वह करेक्ट है, C A O H whole twice के द्वारा अस्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है। 460 का जो करेक्ट आंसर है वह ए नंबर है।
अब क्वेश्चन देखेंगे चार सौ इकसठ, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? A number oxygen, B number chlorine, C number silicon, D number संगमरमर। कौन सा एक तत्व नहीं है? तो देखिए ऑक्सीजन एक तत्व है, क्लोरीन एक तत्व है, सिलिकॉन एक तत्व है, बट संगमरमर कोई तत्व नहीं, एक यह प्रकार का स्टोन है अर्थात पत्थर है। तो अगर हम देखना चाहें चार सौ इकसठ का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा संगमरमर। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ बासठ, भारी जल है। ए नंबर समुद्र का जल H two S H two O plus लवण। ए नंबर ऑप्शन क्या है? समुद्र का जल क्या है? एच टू ओ अर्थात जल प्लस लवण। और बी नंबर देखिए एच टू ओ टू और सी है डी टू ओ और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका थोड़ा आप लोग सोचिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बताइए दोस्तों। दो सेकंड का टाइम देते हैं, बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा C number D two O. भारी जल डी टू ओ है, इसका अणु भार जो होता है प्यारे दोस्तों वह होता है बीस। कितना होता है भारी जल का? भारी जल का जो अणु भार होता है वह ट्वेंटी होता है। आइए और इसका फार्मूला डी टू ओ दिया ही गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ तिरसठ, स्टील या आयरन वस्तुओं के ऊपर जिंक की पतली परत को क्या कहते हैं? A number hot dipping, B number tinning, C number galvanising, D number electroplating. क्या कहते हैं? तो दोस्तों बता दें स्टील या आयरन वस्तु के ऊपर जिंक की पतली परत को गैल्वनाइजिंग कहते हैं और इंग्लिश में गैल्वनाइजेशन भी इसको कहते हैं। चाहे गैल्वनाइजिंग कहें या गैल्वनाइजेशन कहें, दोनों शब्दों का अर्थ एक ही होता है। इसका जो चार सौ तिरसठ का आप लोग आंसर जानना चाहेंगे वो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर गैल्वनाइजिंग या गैल्वनाइजेशन। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ चौंसठ, सोडियम कार्बोनेट के निर्माण के लिए साल्वे प्रक्रिया में प्रयोग में लाई जाने वाली कच्ची सामग्री में शामिल है। A number sodium chloride, limestone और कार्बन डाइऑक्साइड। बी नंबर में सोडियम क्लोराइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड, सी में अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड, डी में सोडियम क्लोराइड, लाइमस्टोन और अमोनिया। क्या शामिल है आप लोग बताएंगे। देखिए सोडियम कार्बोनेट के निर्माण के लिए साल्वे प्रक्रिया में प्रयोग से लाई जाने वाली कच्ची सामग्री में अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड शामिल है। तो इसका जो चार सौ चौंसठ का आप लोग आंसर देखना चाहेंगे वह हो जाएगा सी नंबर अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड।
क्वेश्चन देखेंगे चार सौ पैंसठ, हड्डियों और दांतों का मुख्य संघटक क्या है? A number calcium bicarbonate, B number calcium magnesium, C number calcium nitrate, D number calcium phosphate. हड्डियों और दांतों का मुख्य संघटक क्या है? तो हम सभी लोग जानते हैं क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों, यह होता है कैल्शियम फास्फेट। क्या होता है? कैल्शियम फास्फेट होता है। चार सौ पैंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा D number calcium phosphate. Question देखेंगे चार सौ छाछठ, कार्बन मोनोऑक्साइड की अपक्रिया तीन सौ सेल्सियस पर एच टू से कराने पर बनती है क्या? ए नंबर देखिए ethane, B number methane, C number propane, D number ethylene. क्या बनती है? तो दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड की अपक्रिया 300 सेल्सियस पर H2 से कराने पर मीथेन बनती है और मीथेन का फार्मूला जो होता है वह सी एच फोर होता है। क्या होता है? सी एच फोर होता है। अब क्वेश्चन देखेंगे चार सौ सड़सठ, दूध उदाहरण, दूध किसका एग्जाम्पल है? ए नंबर निलंबन का, बी नंबर जेल का, सी नंबर इमल्सन या पायस का, डी नंबर फेन का। जो दूध होता है वह इमल्सन या पायस का एग्जाम्पल होता है और दूध अपने आप में एक संतुलित आहार या संपूर्ण आहार भी कहा जाता है। और बता दें दूध से जब दही में परिवर्तन होता है तो लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। और दूध एग्जाम्पल किसका है? यह होता है इमल्सन और हिंदी में से पायस भी कहते हैं। दूध अपने आप में क्या होता है? एक बैलेंस डाइट या फुल डाइट भी कहा जाता है। अब क्वेश्चन देखेंगे चार सौ अड़सठ, अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? A number N two, B number C O two, C number S O two और डी नंबर सी ओ। किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? अम्ल वर्षा को एसिड रेन भी कहते हैं। मानसून की पहली या दूसरी बरसात को ही अम्ल वर्षा कहा जाता है। अम्ल वर्षा से सबसे ज़्यादा नुकसान होता है ऐतिहासिक इमारतों का, स्पेशली जो रंग में सफ़ेद हों। और सबसे ज़्यादा इसने अफेक्टेड किया, प्रभावित किया है एसिड रेन ने, तो आगरा के ताजमहल को प्रभावित किया है। आगरा का ताजमहल जो है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है। आगरा शहर कहाँ स्थित है? यह स्थित है उत्तर प्रदेश में। और ताजमहल जो है वह यमुना नदी के किनारे स्थित है। आगरा ताज, जो आगरा शहर है, सिटी है, उसकी स्थापना अकबर ने की थी। किसने की थी? अकबर ने इसकी स्थापना की थी। और जो वो है ताजमहल, उसको बनवाया था शाहजहां ने।
और ताजमहल यमुना नदी के किनारे स्थित है और एसिड रेन के कारण ये सफ़ेद से धीरे धीरे मटमैले रंग का होता जा रहा है। तो अम्ल वर्षा है वह मुख्यतः किसके कारण होती है? तो अपना क्वेश्चन था ये, और इसका जो करेक्ट आंसर है C number S O two के कारण अम्ल वर्षा होती है। अब होती कैसे? जैसे साल भर क्या होता है, वायु प्रदूषण एकत्रित होता रहता है, फिर मानसून आने पर जब बादल बनते हैं, जब पहली बारिश या दूसरी बारिश होती, उसमें विभिन्न प्रकार की जो एकत्रित की हुई गैसें होती हैं, स्पेशली एस ओ टू, वही अम्ल वर्षा का कारण बन जाती हैं। इंग्लिश में अम्ल वर्षा को एसिड रेन भी कहते हैं। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ उनहत्तर, पानी और चौक जिसको खड़िया कहते हैं कि मिश्रण को पृथक किया जा सकता है। पानी और चौक अर्थात खड़िया का जो मिश्रण होता है उसको किसके माध्यम से अलग कर सकते हैं? ए नंबर अवसादन द्वारा, बी नंबर वाष्पन द्वारा, सी नंबर आसवन द्वारा, डी नंबर निस्यंदन द्वारा। किस मेथड द्वारा हम लोग पानी और चौक के मिश्रण को अलग कर सकते हैं, बताएँगे दोस्तों आप लोग। पानी और चौक के मिश्रण को अवसादन द्वारा पृथक किया जा सकता है। चार सौ उनहत्तर का जो करेक्ट आंसर आप लोग देखेंगे वह ए नंबर हो जाएगा, अवसादन द्वारा। क्वेश्चन है चार सौ सत्तर, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला कौन सा है? ऑप्शन आपके चार दिए गए, A B C D. A number है C A S O four into five H two O, B A C A S O four into two H two O और C A C A S O four into one by two H two O, D है C A S O four into N G O. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा C number C A S O four into half H two O. ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या यूज होता है दोस्तों? जैसे बोन्स वगैरह ब्रेक हो जाए, हड्डियां टूट जाएं, तो उसमें आपने सफ़ेद रंग का एक देखा होगा कि मजबूत चढ़ा दिया जाता है, वही प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। क्या होता है? वही प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। इसका ये मैंने यूज बताया है। और इसका फार्मूला क्या है? C A S O four into one by two H two O, one by two का इसे आप लोग हाफ एच टू ओ भी कह सकते हैं। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ इकहत्तर, एक श्वेत रासायनिक यौगिक इसको पानी की पर्याप्त मात्रा मिलाने पर सख्त हो जाता है। शल्य चिकित्सा एवं टूटी हड्डियों को जोड़ने में उपयोगी यह पदार्थ क्या है? A number plaster of Paris, B number slaked lime, C number bleaching powder, D चूना। तो क्या है दोस्तों, जस्ट अभी मैंने आपको बताया था प्लास्टर ऑफ पेरिस है, बोन्स वगैरह टूट जाए, हड्डियाँ टूट जाए तो क्या करते, पानी से मिलाकर इसे सख्त कर देते, हड्डी को सेट करके उसके ऊपर चढ़ा देते हैं। लगभग पंद्रह से बीस दिन तक ये चढ़ा रहता है। जब हड्डी ऑटोमेटिक सेट हो जाती है उसका इसे काट कर निकाल दिया जाता है। ये क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस इसको कहते हैं। तो चार सौ इकहत्तर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह ए नंबर हो जाएगा।
अब देखें क्वेश्चन नंबर चार सौ बहत्तर, एक्वारेजिया किसका मिश्रण है? ए नंबर देखिए एच सी एल और H two S O four, B number देखिए H two S O four और H N O three, C H C L H N O three और H two S O four, D number कोई नहीं। तो कौन है? तो जो एक्वारेजिया है जिसको अम्लराज भी कहते हैं, में भाग तीन भाग एच सी एल एवं एक भाग एच एन ओ थ्री होता है, इसे अम्लराज भी कहते हैं। तीन भाग क्या होता है? एच सी एल और एक भाग जो होता है एच एन ओ थ्री होता है, इसे अम्लराज भी कहते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? हो जाएगा अपना कोई नहीं। क्या? कोई नहीं। समझ पा रहे होंगे दोस्तों, इसका क्या आंसर हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा। देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार सौ तिहत्तर, बेकिंग या खाना बनाने में प्रयुक्त सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? A number N H four C O three, B number जो है N A H C O three और सी है N A two C O three एवं जो डी ऑप्शन है एन एच फोर का whole twice C O three. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा B number N A H C O three. क्या हो जाएगा? N A H C O three. इसको बेकिंग सोडा भी कहते हैं। क्या? बेकिंग सोडा भी इसको कहते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर चार सौ चौहत्तर, एक तत्व X C L three, X two O, O five और C A three X two सूत्र वाले यौगिक बनाता है लेकिन एक्स सी एल फाइव नहीं बनाता। निम्नलिखित से कौन सा तत्व एक्स हो सकता है? ऑप्शन देखिए, ए बी है और बी में ए एल है और सी में एन है और डी में पी है। तो इसका एक तत्व X C L three, X two O five और C A three X two सूत्र वाले यौगिक बनाता है लेकिन एक्स सी फाइव नहीं बनाता। यह तत्व क्या है? ए एल है। क्या है? ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा बी नंबर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। क्वेश्चन देखेंगे चार सौ पचहत्तर, शुष्क बर्फ कहते हैं। A number carbon monoxide, B number ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, सी नंबर पारा और डी नंबर हरा कशिश। शुष्क बर्फ क्या होती है? यह होती है मेरे प्यारे दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होगी? सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होती है। चार सौ पचहत्तर का जो करेक्ट आंसर है वह बी नंबर हो जाएगा। दोस्तों ये सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती है। उम्मीद है यह सीरीज आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके की ज़बरदस्त सीरीज आपको कंटिन्यू मिलती रहेंगी। आपको करना क्या है, इस सीरीज को अधिक से अधिक लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।